सो गाइस, दो टर्मिनोलॉजी स्टॉक मार्केट में बहुत ज्यादा यूज होती हैं, that is support and resistance. And trust me, बहुत सारे लोग अपना पूरा का पूरा ट्रेडिंग प्लान बेस्ड रखते हैं on support and resistance itself. Now what is the meaning of support and resistance और कैसे पता चलेगा कि शेयर का सपोर्ट कहां पे है और रेजिस्टेंस लेवल कहां पे है, and what we should do at support level and what we should do at resistance level, इसको समझने की कोशिश करेंगे। सो गाइस, समझ लो कि एक शेयर है वो जब भी नीचे आ रहा है, सपोज करो वो नीचे गिर रहा है, और एक ऐसा लेवल क्रिएट हो जाता है जहां पर बायर्स एकदम से एग्रेसिव हो जाते हैं, यानी कि जहां पर उस शेयर की अचानक से बाइंग आ जाती है जो उसे वापस यहां से ऊपर उठा लेती है। यानी कि शेयर तो गिर रहा था लेकिन एक लेवल पे जाकर क्या वो रुक जाता है और अचानक से बहुत बाइंग प्रेशर आने की वजह से वो शेयर वहां से वापस ऊपर उठ जाता है। So this level is called as support level. Support क्यों बोलते हैं? क्योंकि आप समझ सकते हो कि वो गिर रहा था और अचानक से उसको एक सपोर्ट मिला और वो वहीं से वापस मुड़ गया। तो यानी कि इस लेवल पे बायर्स are very active. याद रखना, इस लेवल पे हमेशा हमें क्या दिखेगा कि बायर्स जो हैं they are very active. At the moment the price of the share come to the level of their support, they start buying aggressively, जिसकी वजह से ये शेयर एकदम से ऊपर चला जाता है। सो, इसका मतलब ये हो गया कि कभी भी अगर आपको कोई भी स्टॉक सपोर्ट पे दिखता है तो आपको क्या करना चाहिए, we should buy that stock. Now what is resistance level? Resistance बिल्कुल इसका उल्टा होता है। मतलब कई बार ऐसा होगा कि एक स्टॉक जैसी एक प्राइस पे पहुंचेगा वहां पर सेलर एग्रेसिव हो जाते हैं और वो उस शेयर को बहुत ज्यादा बेचना शुरू कर देते हैं, बिकवाली का माहौल बन जाता है, सेलिंग एटमॉस्फेयर क्रिएट हो जाता है, जिसकी वजह से ये शेयर वापस नीचे की ओर गिर जाता है। इसको बोलते हैं रेजिस्टेंस लेवल। अब रेजिस्टेंस लेवल का मतलब होता है एक ऐसा लेवल जिसे शेयर का प्राइस क्रॉस नहीं कर पा रहा। तो ऐसे में हमेशा याद रखिएगा कि जब भी आपको ऐसा लगे कि शेयर अपने रेजिस्टेंस लेवल पे खड़ा हुआ है तो वहां पर हम लोग उस शेयर को बाय ना करके इनफैक्ट क्या यहां पर हम उस शेयर को क्या कर देते हैं, सेल कर देते हैं। क्या सबको क्लियर? चलिए, तो इसका मतलब सर ये तो समझ आ गया, सपोर्ट का मतलब लोअर लेवल, रेजिस्टेंस मतलब हायर लेवल, एंड मार्केट में जो भी ट्रेड लिया जाता है वो इस बात के ऊपर डिपेंड करता है कि शेयर सपोर्ट पे खड़ा है या फिर या फिर रेजिस्टेंस पे है। सपोर्ट पे हमेशा बाइंग प्रेशर बनता है और जिसकी वजह से अक्सर देखा गया है कि शेयर का प्राइस यहां से ऊपर जाता है, रेजिस्टेंस लेवल पे सेलिंग प्रेशर आता है जिसकी वजह से प्राइस जो है वो नीचे की ओर जाता है। अब बच्चा कहता है सर एक बात बताओ, ये तो समझ आ गया कि सपोर्ट पे बाय करना है, रेजिस्टेंस पे सेल करना है, लेकिन हमें कैसे पता चलेगा कि उसका सपोर्ट क्या है और उसका रेजिस्टेंस क्या है? सी वैसे तो प्रैक्टिकली जब भी हमें सपोर्ट रेजिस्टेंस बनाना होता है तो हम पास्ट कुछ प्राइसेस को देखकर खुद ही लाइंस ड्रॉ करके सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्रिएट कर लेते हैं। लेकिन जिन लोगों को ये सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल ड्रॉ करने नहीं आते उनके लिए एक बहुत शानदार इंडिकेटर है, that is pivot points. Yes, pivot point. आइए मैं आपको दिखाता हूं पिवट पॉइंट का क्या मतलब है और वो कैसे आपको बताएगा कि सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस क्या होता है, और practically we will try to find out कि हाउ इट इज वर्किंग. ठीक है जी, इसको हम थोड़ा सा लाइव मार्केट में चेक करेंगे कि ये किस तरीके से काम कर रहा है। आइए मेरे दोस्तों ध्यान से देखेंगे जरा। यहां पर हम लोग क्या करते हैं, इंडिकेटर्स में जाकर we use to put pivot. Pivot आपने एक इंडिकेटर पिक करना है, ठीक है। अब आप जैसे ही पिवट को प्रेस करोगे तो यू विल सी बहुत सारी लाइंस आपको दिख रही होंगी बेटा। You can see there are lots and lots of lines जो यू आप देख पा रहे होंगे। तो थोड़ा सा एक काम करते हैं, एक काम करते हैं, इसको थोड़ा सा लाइंस को डार्क कर देते हैं, ठीक है। I hope it is visible to everyone now. देख पा रहे हैं आप? ठीक है, अब जरा ध्यान से देखेंगे जरा सारे। पिवट पॉइंट क्या कहता है? पिवट में ना पी का मतलब होता है सेंट्रल पॉइंट, पी मतलब सेंट्रल पॉइंट, यानी कि जहां पर भी आपको पी दिखेगा ना, दैट इज सेंट्रल पॉइंट, ठीक है ना। सेंट्रल पॉइंट मतलब यहां से डिसाइड होता है कि मार्केट का रेजिस्टेंस लेवल क्या है और मार्केट का सपोर्ट लेवल क्या है। तो आप देख सकते हैं जैसे ही मार्केट, दिस इज समथिंग, यहां पर आप देखेंगे, यस प्लीज, यहां पर आप देखेंगे कि मार्केट का ये सपोर्ट लेवल है, ठीक है, ये S2 मतलब सपोर्ट 2, मान लो अगर S1 ब्रेक होता है तो वो S2 पे जाके होल्ड करेगा, S3 मतलब सपोर्ट 3, एंड इसी तरीके से R1 मतलब रेजिस्टेंस 1, अगर मान लो वो यहां से ऊपर जाता है तो resistance 2, resistance 3, resistance 4, something like this. तो अब हम क्या करते हैं जनरली, जैसे आज का हम लोग मार्केट का मूवमेंट अगर देखें, सपोज करो हमें आज का मूवमेंट चेक करना है, तो आज के मार्केट मूवमेंट के लिए हम थोड़ा सा 5 मिनट्स के कैंडल में जाके देखते हैं कि ये सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस ने कैसे काम किया।
ठीक है, आप लोगों को समझ आएगा what is happening in the market and how does it works. ध्यान से देखेंगे जरा, देखो क्या मार्केट पी से नीचे आ रहा था, देख सकते हैं आप, थोड़ा और बड़ा कर देते हैं इसको, ठीक है, you can see from here now. जैसे ही मार्केट पी यानी कि सेंट्रल लेवल से नीचे आ रहा था, नीचे आ रहा था, आप देखिए क्या इसको यहां पर एक सपोर्ट मिला, इस प्राइस पे सपोर्ट मिला, और यहां पर क्या एक बाइंग प्रेशर बना और मार्केट ने यहां से ऊपर गया, ऊपर गया और यहां से फिर एक बार रिजेक्शन आया, लेकिन अगेन आप देख सकते हो कि सपोर्ट पे फिर से क्या बाइंग आया, बाइंग आया और ये शेयर आप देख सकते हो कितना ऊपर चला गया। Can you see this? तो इसका मतलब ये हो गया कि सर जिस पर्सन ने यहां पर इसको बाय करा होगा, क्या उसने इतना प्रॉफिट कमाया होगा? यस और no? Yes, this is how the support and resistance works. क्या सबको क्लियर हो गया जी? चलिए, थैंक यू वेरी मच। और इसी तरह से मोर इंफॉर्मेटिव वीडियोस आती रहेंगी। Subscribe the YouTube channel and like button जरूर ठोकिएगा और साथ में कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियोस कैसी लग रही है। Thank you very much, good bye to everyone.